किसान साथियों आप जानते हैं दिन बदिन खेती योग भूमी कम होती जा रही है ऐसे में कम भूमी में हमें अधिक उत्पादन लेना है कम जमीन में कैसे हमारे बागबान किसान साथि अधिक आए के साधनों को बना सकते हैं इसके लिए पुश्प उत्पादन एक बहुत अच्छा विकल्प है हिमाचर परदेश का वातावरन फूलों के उत्पादन के लिए बहुत अनुकूल पाया जाता है आज जर्वेरा फूल कैसे हिमाचर परदेश में पहुचा और जिला सिर्माओर के किसानों ने कैसे इसको अपनाया हम परियास कर रहे हैं कारिकरम के मार्धिम से अपने किसान बागबानों को बताने का जर्वेरा फूल जब पॉली हाउस में तयार हो जाए उसके बाद उसकी सस्योतर क्रियाएं क्या रहेगी किस समय में फूल को तोड़ना है फूल तोड़ाई के बाद उसकी पैकिंग किस समय और किस स्थिती में होनी चाहिए मार्केट में ये फूल कितने दिनों में पहुँचना चाहिए अंततह हमारे किसान बागवान कितने लाब में रहते हैं आज इस कारिक्रम में हम बाचीत कर रहे हैं जरवेरा वो फूल है जो देखने में बहुत सुन्दर, बहुत मनमोहक है हर तरह के कारिक्रमों में चाहे बात शादी की हो, चाहे कोई घर का कारिक्रम हो हर जगह जरवेरा फूल पाया जाता है जिला सिर्मौर के बागवानों के द्वारा उगाया गया ये फूल दिल्ली की मंडियों में शोभायमान हो रहा है इस फूल की बहुत अच्छी कीमत वहाँ पर मिल रही है आज के कारिकरम में हम बाचीत करने जा रहे हैं पुषपुत पादन के बारे में जरवेरा पुषप का नाम आप सभी ने सुना होगा कैसे इस पुषप की खेती हिमाचर प्रदेश के किसान बागवान कर सकते हैं किन विशेश बातों का ध्यान आपको रखना चाहिए किस क्षेतर में जरवेरा के पुषप उत्पादन बहुत अच्छी तरह से हमारे बागवान किसानों के द्वारा उगाये जा सकते हैं यह सारी जानकारी लेने के लिए आज हम आपहुंचे हैं जिला सिर्मावर के धौला कुवास्थित क्षेतरिय बागवानी अनुसंधान केंदर में और यहां पर हम जानकारी लेंगे पुषप बैग्यानिक डॉक्टर प्रियंका से इन से जानेंगे कि जरवेरा पुषप का उत्पादन हिमाचर प्रदेश में कैसे संभव हो सकता है जरवेरा एक अतियंत सुन्दर मनमोहक वह आकर्शक पुषप है यह दुनिया भर में उगाये जाने वाली एक महत्तपुन पुषप यह फसल है विश्वता भारत की पुषप मंडियों में इसकी मांग लगातार बढ़ रही है और यह लोगप्रे भी हो रहा है और इसका कारण है इसकी लंबी वो मजबूत डंडिया और उन पर लगने वाले तरह तरह के विभीन परकार और परकार के अकरितियों के सुन्दर पुषप इसकी गुलदान आयू भी बहुत लंबी है इसे कटे फूलों के रूप में, गमलों में, क्यारियों में, कोनों में और आजकल आप देखेंगे कि जितनी भी शादी भ्या और तोहार उस सब होते हैं तो उन में इनका प्रचलन बहुत ही बढ़ गया है शादी भ्या के अवसरों में तो पूरे के पूरे पंडाल ही इन फूलों से सजाए जाते हैं किसी को बुके गिफ्ट करना हो, तो भी जर्वरा का ही किया जाता है तो विश्व और भारत की जितनी भी मंडिया है, उसमें ये काफी लोगपरिया होता जा रहा है यह एस्टरसी कूल का सदस्य है और इसके जो फूल है वो जुंड में से निकलते हैं और इनकी जो किसमे हैं जैसे की इकेरी है, दोरी है, आदी दोरी है, यानि कि सिंगल, सैमी, डबल और डबल टाइप की होती है जर्वेरा अत्यांत सुंदर मनमोहक पुष्प है व्यावसाइक तोर पर हिमाचल परदेश की किसान बागबान इसकी खेती भी कर रहे हैं लेकिन आपके मन में प्रशन उठ रहा होगा यदि हिमाचल परदेश में जर्वेरा का उत्पादन करना है तो इसकी कौन-कौन सी ऐसी किसमे हैं जिसका चुनाव हमारे किसान इवं बागबान साथी कर सकते हैं डॉक्टर पियंका बताएं हमारे बागबानों जर्वरा के वैवसाइक तोर पर फूल उत्पादन करने के लिए उचित किसमों का चुनाव बहुत ही आवशक है लंबे तने वा दोरी अधिक पंखुडियों वाले पुष बाजार में महेंगे बिखते हैं और ऐसी किसमे किसान भाईयों आपको उगाई जानी चाहिए जो बाजार की मांग के अनुसार हो और वातावन के प्रतिकुल प्रभाव को भी सह सके तो रंगों के हिसाब से जिस तरह आप पॉलिहॉस में देख रहे हैं कि तरह तरह के रंगों के पुषपियां खिले हुए हैं तो लाल किसमें जो हैं सालवाडोर, एमलेट, रेनी, जूलिया, लोरेटो, नताशा और सुनाटा सफेद रखे हैं जो टॉप मॉडल, डैंबलैंकी, डालमा, जैंबला, एंड बैलेंस गुलाबी जो हैं लोरियाना, एरियाना, मुरैल, पिंक एलिगेंस और रोजलीन संत्री में इलाइट, काईलिया, मेरिलीना, सुलेरो, पीले में टेकलो, पोंचो, पास्टो, सुलेडो, लॉरेंस, पिटान, डान आइलन और ये कुछ ऐसी भी किसमें होती हैं जो दो रंगों की होती हैं जैसे की मैकसिमा और फिगारो लेकिन अब प्रशन ये उठता है कि जरवेरा की खेती हमारे किसान इवंबागबान करे कहां क्या इसे संरक्षित तोर पर किया जा सकता है इसके लिए बातावरन की किस तरह की आफशक्ता रहती है जलवाई कैसा चाहिए खाद उर्बरक और पानी को किस तरह से हमारे बागबानों को सुनशित बनाना होगा डॉक्टर प्रियंक का जरवेरा का उत्पादन यदि हमारे बागबान किसान साथ ही करते हैं तो क्या इसे खुले में उगाया जा सकता है या पाली हाउस में अधिक उत्पादन हमारे बागबान ले सकते हैं जरवरा के उत्तम क्वालेटी के पुष प्राप्त करने के लिए इसे नैचुरली वेंटिलेटिट पाली हाउस में हो गई है जिस वक्त गर्मिया होती है उस वक्त इसमें उपर से 50 प्रतिशत शेडिंग नेट लगाकर इसमें छाया परदान की जाती है ताकि जो पुष्पों को एक अनुकूल वातावर्ण मील सके वैसे 22-25 डिग्री सेल्सियस दिन का तापमान और 12-16 डिग्री रात का तापमान जो क्यारियों में पानी दे इसके रास्तों में भी पानी दे और आजकल तो मिस्टर्स हैं इसमें काफी प्रावधान रहता है जो आजकल के मॉडरन जो पॉली हाउसेज है इस तरह से इसमें यह नमी परदान हो जाएगी अच्छा और दूसरा ही है कि जब लगाना है पौदों को तो मैं किसान भाईयों आपको यह बताना चाहती हूं कि यह पौदे के आफ बायो प्लांट स्पूने और फ्लोरेंस फ्लोरा न्यू डैली से प्राप्त किये जा सकते हैं और आम तोर पर यह जीफी पॉट्स में आते हैं जो कि एकदम ही लगाने के लिए तयार रहते हैं तो लेकिन उससे पहले जरूरी है कि आप अपनी मिट्टी का उपचार कर लें सबसे जो एहम बात इसके अंदर जर्बरा में है कि मिट्टी का उपचार करना बहुत ही जरूरी है आने था इसमें पीथियां, फाइट अफ तोरा और फुजेरियम जैसे बीमारियां आती हैं जिससे कि पहुदे को अधिक नुकसान पहुंचता है तो इसके लिए सबसे पहले जैसे फॉर्मलीन है 100 ml प्रती 5 लीटर और मिथाईल ब्रोमाइट एक रसायन है जो कि 20-30 ग्राम प्रती लीटर के इसमें मिलाया जाता है लेकिन जो आज सबसे जादा कारगर सिद्ध हो रह ुकि और थे रसायन के अवशिष निकल जाएं उसके बाद वह प्लाइटिंग करते थे साघ से दस दीन के बाद लेकिन इसमें ऐसा है नैनो सिलवर विद हाइट्रोगन परकुली इसके अदर एसा है कि आप इवन पान के शे कंटे बास हैं लिए तो जब भी प्लाइग आप तो एक तो यह तरीका है, दूसरा जब भी हम इनको पौधे लगाएं तो इसमें टपक सिंचाई जो इसकी जो आपूर्ती है, वो 300 से 500 प्रती ML जो पौधा है प्रती दिन के हिसाब से देना चाहिए, तो यह टपक सिंचाई द्वारा ही आपूर्ती इसकी पुरी की जा सकती है इस पुषपिये पौधे के लिए जो मिट्टी की त्यारी करनी है, उसमें मिट्टी हलकी पत्थरीली होनी चाहिए, जिसका कि पी एच मान 5.5 से 6.5 हो, वो उप्यूकत रहता है दूसरा इसमें इस बात का विशीष ध्यान रखा जाना चाहिए, कि जो मिट्टी है वो भुरबरी होनी चाहिए, पौधे के नीचे या जड़ों में कोई ऐसी कोई भी मोटी परत या कोई पत्थर जैसा ना हो, जिसकी वज़े से उसकी जड़े हैं, उनको बढ़ने में होनी चाहिए, चावल की भूसी से क्या होता है कि इसमें पकड़ आ जाती है मिट्टी के अंदर, तो दूसरा यह कि वर्मिकुलाइट, कोको, पीट, नारियल को बुरादा, यह सारी चीज़े भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मीडिया, मिश्रन बनाने के लिए इसको, लेकिन से आप यह क्यारियां देख रहे हैं, नीचे से इसका जो बेस है वो 70 cm होता है, उपर आकर यह 60 cm और पौदे से पौदे की जो दूरी है वो 30 cm, इस तरह से 1 स्क्वेर मीटर में 4-6 पौदे आते हैं, तो एक स्क्वेर मीटर में, लेकिन यहां जब हम वेवसाइक तोर पे इस 40 cm होता है, तो सिर्माओर के बागबान किसानों को आप क्यों आगरह करती है कि पुषपुत पादन को अपनाए, ऐसा पुषपुत पादन में क्या है, जो दूसरे तरह की खेती बाड़ी में नहीं है, किसान भाईयों, आज के परिवेश में पुषपुत पादन मातर एक श जान बहुत ज्यादा हो गया है, और दूसरा है कि हिमाचल परदेश में अभी तक जो 1993-1994 में मातर 22-25 हेक्टेर जो भूमी पर फूलों की खेती की जाती थी, आज के परिवेश में यह आंकड़ा 801 हेक्टेर तक पहुँच गया है, और सिर्माओर जिले में ही इसका 430 हेक् कर्मट और मेहंती किसान हैं, वो इनकी पुष्पों की खेती करते हैं और जितने भी इसमें बागवानी से रिलेटी जितने भी काम होते हैं, वो सारे ये करते हैं, हम से आकर ट्रेनिंग भी लेते हैं और हम इनको सारी जानकारी इसको लगाने के लिए देते हैं लेकिन इसकी सस्योतर क्रियाएं क्या है, जब ये फूल तयार हो गया, कैसे इसको काटना है, कैसे मार्केट तक पहुँचाना है और कितना जरोरी है सस्योतर क्रियाओं को समझना हमारे बागबान किसानों के लिए डॉक्टर प्रियंका जर्बरा एक ऐसी पुष्पिय फसल है जिसको पौध रोपन के बाद इसमें एग्जैक्ली 60-65 दिनों में इसमें फूल आ जाते हैं और एक बार फूल आगे तो उसकी सही अवस्था का ग्यान होना भी बहुत जरूरी है कि हमें किस अवस्था में इन फूलों को काटना है तो जैसा कि आप इसमें देख रहे हैं कि ये फूल जब इसकी पुष्प डंडी से समकोन बनाएं जो उसकी बाहर की पंखुडियां है वो पुष्प डंडी से समकोन बनाएं उस वक्त इन फूलों की कटाई करनी चाहिए और ध्यान रही ये सुबह ये शाम के वक्त ही करने चाहिए ज़ादा गर्मी होने पर इन फूलों की कटाई नहीं करने चाहिए अन्य था इसकी गुल्दान आयू पर विप्रीद असर पड़ता है और दूसरा जब भी इसको फूलों को काटे तो पानी की बाल्टी साथ में रखें ताकि काटने के बाद ही एकदम उनको पानी की बाल्टी में डाल दिया जाए और इसको डाल कर इसकी लंबी गुल्दान आयू को बढ़ाया जा सकता है और दो से चार डिग्री सेल्सियस कोल्ड स्टोर में इनको रखें तो दूरस की मंडियों में इनको काफी दिनों तक यह तरो ताजा रहते हैं डॉक्टर प्रियंगा से हमने जानकारे लिए जरवेरा के व्यावसाई खेती कैसे संभव हो सकती है आईए दोस्तों अब बाचीत करते हैं ऐसे प्रक्तिशल किसान से जो जिला सिर्माओर के सैनवाला मुबारिकपूर से सम्मद रखते हैं रवी स्वरूप जिनका नाम है आईए इनसे बाचीत करते हैं और जानते हैं कि पुष्प उतपादन से ये कब जुड़े आपका कारिकरम में बहुत-बहुत स्वागत है अभिनंदर है हमारे बागबान किसान जो इस कारिकरम को देख रहे हैं आपसे जानना चाहते हैं कि पुष्प उतपादन को आपने क मुकाम तक पहुंच चुके हैं तीस साल से यहां खेती कर रहा हूं कि हमारी यहां पुष्टैनी जमीन है अच्छा इसमें आगे बढ़ने के लिए हमरे पास गिहूं गन्ना और मकी की फसल से बाहर निकलने के लिए हमें कुछ ऐसा रास्ता चाहिए था जिसमें हमें थोड़ी चौदा में जैनवर्य मैने में इसका उतपादन शुरू किया हमने मई में इसका हमें उतपादन मिलना शुरू हो गया हम लोग इसकी ईसकी जो खेती है इससे संतुष्ट है क्योंकि एक एच्छा पूल है मार्केट इसकी हो जाती है हम लोगों के साथ imagined खराण भाही उत्रा संबाल रखा था हम लोग उनके साथ जुड़ गए और ये फूल हम मंडी गाजीपूर मंडी नौइडा में है जो दिली में बहां हम भेज देते हैं बड़ी स्चारू रूप से हमारी यहां ट्रांस्पोर्टेशन की विवस्ता है जिस दिन हम फूल तोड़ते हैं हमारी यहां पूल बेज देते हैं लगबग साथ साड़े साथ बजे हमें उसका रेट पता लग जाता है और दस बजे के करीब वो हमारे को बैंक में हमारा पैसा ट्रांसफर कर देते हैं मैं सोचता हूं कि हमारे किसान भाई क्यूंकि यह जो खेती है बाकी जैसे ब्यहवार में जो सब कर रहे हैं उससे निकलके अब इस काम में जुड़ें तो बहुत ज्यादा फाइदा हो सकता है किसान भाईयों को मैं कहता हूं इनको बच्चों को जो ने लड़के हैं जो की बार जगे उनको जहां जौब नहीं मिल रही है उनको फूलों की खेती में आना चाहिए रविश कुछी आप पछले लंबे समय से जर्वेरा के पूश्व उत्पादन से जुड़े हैं हमारे बागबान किसान साथ ही आप से जानना चाहते हैं कितने क्षेतर में आपने जर्वेरा पुष्व का उत्पादन किया है और हमारे बागबान किसान तभी इस पेश wattी यहंगे तो आप successful farmer हैं, आप अच्छी खेती करने हैं, हमने अब तक लगभग तीन लाग से जादा प्लांट बेच चुके हैं, हमारा target है साड़े चार लाग प्लांट इस साल में पूरे करने का, हम वो लगभग साड़े आठ लाग रुपे हमारे पास आ चुके हैं, जिसमें आप समय लिए खर्चे भी हैं, हमारे लेबर का भी खर्चा है, और भी सारे खर्चे निकाल दो, मैं गयता हूं, 50% खर्चा आप निकाल दें, तब भी आपके बास कुछ पैसे बच जाते हैं, तो यह हमारा इसलिए यह अच्छा है, कि कि आप एक पूरे साल इसमें व्यस्त रहते है आप गहूं लगाने के बाद छे मिने सो जाएंगे, तो उसके बाद आप छे मिने के बाद जाएंगे, काट लेंगे उसको, इसमें आप रोज व्यस्त रहते हैं, कभी आपने कीट नाशक करना हैं, कभी आपने इसमें खाद देनी हैं, कभी इसमें आपने गुडाई करनी है तो आप सारे साल व्यस्त रहते हैं तो मेरा मानना ऐसा है कि ये करके आपका एक तो दिल लगा रहेगा एक आपको पैसे मिलेंगे, काम अच्छा है और आपका वातावरमी बढ़िया है तो मेरे खाल में वागमानों के लिए बढ़िया चीज़ है दोस्तों इनसान का संबंद फूलों से वर्षों से बना रहा है चाहे वैदी काल की बात करें, चाहे पौरानी काल की बात करें फूलों ने हमारा साथ दिया है चाहे बात खुशी की हो, चाहे गम की फूल हर दशा में हमारा साथ निभाते हैं इन फूलों की आज हिमाचर प्रदेश में व्यापसाई खेती भी हो रही है बहुत सारे ऐसे पुष्प हैं जिनका उत्पादन हमारे हिमाचर प्रदेश के किसान बागवान सफलता पूरवकर सकते हैं आज के कारिक्रम में हमने ऐसे प्रक्तिशिल बागवान से भी बादचीत करने की प्रयास की जिनका नाम रवी स्वरूप है जो पुष्प उत्पादन से अपने आप जूड़े हैं और यहां के एक शेत्री नौजवानों के लिए एक मार्गदर्शक का काम कर रहे हैं आज के कारिक्रम में हमने जर्बेरा पुष्प की व्याफसाई खेती को समझने का प्रयास किया इस कारिक्रम में हम और विशेयों को लेकर आपके समक्ष फिर से उपस्तित होंगे अभी कारिक्रम संपन करने की अनुमति दे नमस्कार